Kali Bahu का हैंडसम पति लाया मॉडर्न सौतन। बेटा कुछ फायदा लगा क्या? माँ, ये तो बहुत ज्यादा दर्द कर रहा है। आह, मेरी खाल। हे भगवान, क्या बवाल लगा दिया मैंने इसके चेहरे पर। अरे मीनल बेटा, जल्दी से दरवाजा खोल, मैं तेरी कुछ मदद करती हूँ। अपनी माँ के बोलने पर किसी तरह मीनल ने करहाते हुए दरवाजा खोला। उसके चेहरे पर चार कोल फेस मास्क लगा हुआ था, जिसको निकालने में मीनल ने अपनी जी जान लगा दी थी। मेरी क्या मती ही मारी गई थी जो ये काला मास्क तेरे चेहरे पर चिपकाया। बेटा बस थोड़ा सा और, ये मास्क बस निकलने वाला है। आ, आ, माँ आराम से आ। शीतल ने अपनी बेटी के मुंह से उस मास्क को बड़ी बेदर्दी से खींचा। हालांकि उस माँ को भी दर्द तो हो रहा था, लेकिन वो मास्क मीनल के मुंह से बुरी तरह चिपक चुका था। माँ, छूट गया क्या? हाँ, निकल गया। कुछ फर्क पड़ा क्या? कहाँ कोई फर्क पड़ा है, कभी किसी चीज से फर्क पड़ा है जो आज पड़ेगा? दुनिया भर का दर्द झेला, इतनी आस थी मुझे इस कोर्स से कि तेरा रंग निखर जाएगा, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ। पता नहीं किसकी काली नजर लग गई मेरी बेटी को। इतनी गोरी चिट्टी लड़की थी मेरी, क्या काला साया बन गई है। शीतल के ऐसे बोलने पर मीनल ने भी अपना मुंह आईने में देखा। मीनल का रंग बेहद काला पड़ चुका था। लोगों ने उसे तरह तरह के प्रोडक्ट्स लगाने की सलाह दी, जिसकी वजह से उसके चेहरे का और भी ज्यादा नाश हो गया। मीनल का रंग दिन पे दिन काला पड़ता जा रहा था, जिसकी चिंता उसके माँ बाप को भी होती थी और मीनल भी इस सब से अब तक तंग आ चुकी थी। ऐसे ही दिन गुजर रहे थे और एक दिन मीनल को देखने के लिए लड़के वाले आए। मीनल बेटा, तुझे देखने रिश्ते वाले आए हैं, जल्दी से मेकअप कर ले। नहीं माँ, मैं मेकअप नहीं करूंगी। अगर किसी को मुझे अपनाना है तो मेरे इसी सच के साथ अपनाए। इस तरह धोखे से किसी का साथ अच्छा नहीं है। अच्छा, और तेरी इस सत्यवादिता की वजह से हम तुझे सारी जिंदगी अपने साथ नहीं रख सकते हैं। मीनल बेटा देख, मेरी बात सुन, तेरे लिए अब तक दसियों रिश्ते आ चुके हैं, लेकिन तेरे रंग की वजह से एक भी कामयाब नहीं हुआ। इसीलिए अब तू ये जिद छोड़ दे कि कोई तुझे तेरे असली वजूद के साथ अपनाएगा। अब हमें छल करना ही पड़ेगा। जल्दी से मेकअप लगा और नीचे आ जा। और हाँ, तू इस काले रंग की चिंता मत करना, तू क्या शुरू से ही ऐसी है? मैं किसी चीज का तो पता निकाल ही लूंगी, देखना तू फिर से निखर जाएगी। अपनी माँ की बात के आगे मीनल कुछ नहीं बोली और वो मेकअप करके नीचे आ गई। नीचे उसके लिए जिसका रिश्ता आया था वो लड़का बहुत ज्यादा हैंडसम था और साथ ही मीनल भी मेकअप करके किसी अप्सरा या स्वर्ग से आई हुई परी से कम नहीं लग रही थी। श्याम को पहली ही नजर में देखकर मीनल पसंद आ गई।
<laughs> आपकी बेटी तो तस्वीर में जैसी दिखती है, असल जिंदगी में तो और भी अच्छी है। हमारी जोड़ी खूब जचेगी।
शुक्रिया बेचारे श्याम जी, ये तो मेरी पुरानी तस्वीर है, इन्हें अब क्या पता कि मैं कैसी हो चुकी हूँ। हे भगवान, सुना है झूठ की बुनियाद पर टिके रिश्ते ज्यादा दिन नहीं चलते, लेकिन बस आप मेरा साथ देना, ये मेरी मजबूरी है।
मीनल चाहती तो नहीं थी कि वो झूठ बोले, लेकिन अपने परिवार के खातिर ये उसकी मजबूरी थी। मीनल पार्लर वगैरह के ट्रीटमेंट लिया करती थी ताकि उसका खोया हुआ निखार वापस आ जाए, लेकिन कहीं से भी किसी भी ट्रीटमेंट का फायदा नहीं लग रहा था। देखते ही देखते ऐसे दिन गुजर गए और मीनल और श्याम की झूठ की बुनियाद पर ही शादी हो गई। श्याम बहुत ज्यादा हैंडसम था और मीनल भी मेकअप लगाकर बेहद सुंदर हो जाती थी, जिसकी वजह से श्याम उसे बहुत पसंद करता था। एक रोज श्याम काम से घर लौटा। मीनल ने उसके लिए दरवाजा खोला। आप आ गए? लाइए अपना बैग मुझे दे दीजिए, आप थक गए होंगे ना।
अगर घर आते ही ऐसा चांद सा मुखड़ा दिख जाए तो क्या ही थकान रह जाती है। चलो मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूं, साथ बैठकर खाएंगे।
श्याम ऐसे ही मीनल को बहुत प्यार से रखता था, उसे खाने पीने की चीजें लाकर देता और उससे बहुत ही प्यार से पेश आता था। मीनल भी अपनी जिंदगी में खुश थी, लेकिन उसे अपनी काली सच्चाई की चिंता भी खाती रहती थी। ऐसे ही सिलसिला जारी था और एक रोज मीनल और श्याम बाजार गए हुए थे। अचानक से ही बारिश आ गई, जिसमें मीनल का मेकअप धुल गया और उसका काला रंग श्याम के सामने आ गया।
तुम कौन हो और मेरी पत्नी मीनल कहाँ है?
मैं ही मीनल हूँ श्याम जी, आपकी मीनल।
मजाक मत करो, तुम मेरी पत्नी हो ही नहीं सकती हो। अरे वो तो दूध की तरह गोरी चिट्टी थी, बिल्कुल ऐसे जैसे हाथ लगाते ही मैली हो जाएगी, और तुम तो काली चाय की तरह काली हो।
ऐसे मत बोलिए श्याम जी, मैं मीनल ही हूँ। वो जो सुंदरता थी वो बस ऊपरी दिखावा था, यही मेरी सच्चाई है।
न, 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 नहीं तो, तो तुम झूठ बोल रही हो ना, है ना? नहीं मीनल, तुमने मेरे साथ धोखा किया, लेकिन क्यों?
श्याम को उस दिन बहुत ज्यादा गुस्सा आया। मीनल ने उसे काफी समझाना चाहा, लेकिन श्याम अब उसकी एक नहीं सुन रहा था। दोनों घर आए, जहां मीनल की सास ने भी उसे खूब बुरा भला बोला। काली कलूटी, तुझे मेरा हीरे जैसा बेटा ही मिला था अपने काले जाल में फंसाने को। माँ जी मेरा यकीन कीजिए, मैं शुरू से ऐसी नहीं हूँ। मेरी माँ इस काली त्वचा का इलाज ढूंढ रही है, मैं निखर जाऊंगी। जब अभी तक नहीं निखरी तो एकदम से क्या जादू हो जाएगा। हे भगवान, ये तूने अच्छा नहीं किया। मेरा बेटा जितना अच्छा है उसे उतनी ही कुरूप पत्नी दे दी। सीमा ने भी मीनल को खूब खरी खोटी सुनाई। अब श्याम भी मीनल से बोलना पसंद नहीं कर रहा था। मीनल ने ये सारी दुर्घटना अपनी माँ को फोन पर सुनाई। अरे नहीं, जिसका डर था वही हो गया। वैसे मीनल चिंता मत कर, मुझे कुछ दिन पहले ही मेरी लंदन वाली सहेली ने एक नुस्खा बताया था। वो ऐसे ही कालेपन को हटाने के लिए है, जैसे कि तू अचानक काली हो गई है। मैंने अपने हाथों से संतरे का छिलका पीस कर और उसमें जड़ी बूटियां डालकर उसे तैयार किया है। एक महीना लगा ले। बोल रही थी कि सारा कालापन उतर जाएगा। हर कोई यही बोलता है। चलो माँ, मैं ये भी नुस्खा आजमा कर देख लूंगी। मीनल ने उदास मन से ही ऐसा बोला। फिर क्या था, उसी वक्त मीनल की माँ उसके लिए अपने हाथों से बनाया हुआ वो नुस्खा ले आई और मीनल को उसे खाने और लगाने का तरीका भी बता दिया। मीनल ने इस बारे में श्याम को भी बताया, लेकिन उसने उसकी बात पर ध्यान नहीं दिया। ऐसे ही अगली सुबह जब मीनल सोने के बाद अपने कमरे से उठकर आई तो उसने घर में अपनी ही उम्र की एक गोरी चिट्टी सी लड़की को देखा।
माँ जी, ये कौन है? कोई मेहमान आई हैं क्या? नहीं, मेहमान नहीं है, मेरी बहू है निकिता। आपकी बहू? लेकिन माँ।
मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारा बोझा नहीं ढो सकता हूँ। तुमने मेरे साथ धोखा किया तो अब बस ये उसी की सजा समझ लेना। मैंने निकिता के साथ दूसरी शादी कर ली है। ये सच में सुंदर है और आज से यही मेरी प्रिय पत्नी है। समझ आया?
श्याम जी, आपने क्या किया? माना कि मैंने आपसे सच को छिपाया, लेकिन अब मैं अपनी माँ का बनाया हुआ नुस्खा इस्तेमाल कर रही हूँ। एक महीना मुझे और दे देते।
क्या एक महीना और दे देते? जब कई सालों की मेहनत से ये कालापन नहीं निकला तो अब क्या जाएगा?
सही कहा श्याम जी ने, तुम उनके लिए बनी ही नहीं हो। मैं और श्याम साथ में परफेक्ट लगते हैं, तो अब ज्यादा मगरमच्छ के आंसू मत बहाओ। निकिता की बात सुनकर मीनल शांत हो गई, लेकिन वो अपनी माँ के बनाए नुस्खे को पूरे विश्वास के साथ कर रही थी। उसके अंदर कोई ऐसी परेशानी बनी थी जिससे कि उसका गोरा रंग छिप चुका था। मीनल ने रोजाना उस संतरे के छिलकों के पाउडर को खाया और उसी में कुछ और जड़ी बूटियां मिलाकर अपने चेहरे पर भी लगाया। एक ही हफ्ते में उसे फर्क दिखाई दिया जो कि श्याम और सीमा को भी दिख रहा था। देखते ही देखते एक महीना भी बीत गया और अब तो मीनल इतनी ज्यादा गोरी हो चुकी थी जितनी कि वो मेकअप से भी नहीं होती थी। उसकी पुरानी सुंदरता लौट आई थी और मीनल के पति श्याम को अब अपनी गलती पर पछतावा हो रहा था। तू तो सच में निखर गई मीनल। हाँ माँ जी, क्योंकि ये नुस्खा मेरी माँ ने अपने हाथों से जो तैयार किया था। सच में माँ से बड़ा डॉक्टर भी कोई नहीं है, हर बीमारी का इलाज है उन हाथों में।
तुम तो पहले से भी ज़्यादा सुंदर लग रही हो। मुझे माफ़ कर दो मीनल, मैंने तुम्हारे साथ जो भी किया, शायद मुझे तुम्हारा इंतज़ार करना चाहिए था। लेकिन अभी भी देर नहीं हुई है। मैं अपनी गलती को सुधारना चाहता हूँ और सिर्फ़ तुम्हारे साथ रहना चाहता हूँ।
श्याम की बात सुनकर मीनल मुस्कुराने लगी। श्याम ने उसी वक्त निकिता को तलाक दे दिया और मीनल को उसका हक और सुंदरता दोनों वापस मिल गए। जब शीतल ने मीनल को देखा तो वो भी बहुत खुश हुई। अब सब कुछ ठीक हो चुका था और अब सभी मिलजुल कर खुशी खुशी रहते थे।